बॉललवुर्ट के खिलारी कुमार यानि कि अक्षे कुमार अपने खतनाक स्टंस के लिए हमेशा ही चरजाओ में बिने रहते हैं वो अपनी अलग अंदाज और निराले स्टंस की वज़ा से हर बर सुर्खयों में चा जाते हैं अपनी मुवीज में उनके स्टाइल का हर कोई दिवारा होता है आपको बता दें कि हाल ही में अक्षे कुमार ने अपने इंस्टा पर एक वीडियो शाय किया और यह वीडियो था उनके अपकमिंग शो जो की बेर ग्रिल्स के साथ है उसका टीजर वीडियो यहां बेर ग्रिल्स के साथ अब अक्षे कुमार खत्रों से गर फिर से खेलते हुए नजर आएंगे इस वीडियो के साथ उन्होंने टीजर में लखा इस शो को लेकर मैंने अपना पहले से ही अनुमान लगा लिया था कि यह कितना खास और वज़ेदार होगा लेकिन जब बेर ने मुझे हाथी के लीद की चाय पिलाई तो उसका तो अन्दाजा ही नहीं था लेकिन दन बहुत कमाल का है आपको बता दें कि शो में अक्षे कुमार हेलिकॉप्टर से एंट्री लेदे में नजर आते हैं फिर नदी पार कर्टी पर दिखते हैं यहाँ पर उन्हीं नदी में मगर मच भी नजर आता है और फिर बार आती है हाथी के लीद की चाय की आपको बता दें कि बेर ग्रिल्स और अक्षे कुमार में सूर के जंगल में इशो की शूटिंग की है अक्षे कुमार तीसरी भारती हैं जिन्होंने वेर के साथ इशो को शूट किया है इसे पहले देश के प्रधान मंत्री नरेंदर मोधियुन के साथ इशो में नजर आये थे जिन्होंने उतरा खंड की वन्य अब ध्यारण भी इशो को शूट किया था उनके अलावा रजनी कान भी उनके साथ इशो का हिस्सार रह चुके हैं जो की मैसूर के ही जंगलों में नजर आये थे आपको बता दें कि अक्षे कुमार और वेर का ये शो 11 सितंबर को डिसकवरी प्लस पर शाम 8 बजे इशो प्रसारित होगा और इसके बाद विसकवरी डेटवर्क पर 14 सितंबर को आपको ये शो देखनी को मिलेगा पियम मोधी 2019 में उनके साथ इशो में नजर आये थे और अब अक्षे कुमार को बेह के साथ इन खत्रों से खेलते पर देखना काफी मज़ेदार होने बाला है अक्षे कुमार के इस एपिसोड के लिए आप कितने एकसाइटेड है हमें नीशी कमेर्शेशन में जरूर बताएगा और आप तक ऐसी उपी कही चानगारिया खबरे पहुचाते रहेंगे इस देख चैनल के साथ बने रहें धान्यवाद